हेलो गाइस, मैं शशांक आप सभी का स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Shashank study circle में। तो आज जो है हम लेके आए हैं क्लास टेन K.c Sinha का चैप्टर 1.1 का सोल्यूशन, जो जिसमें जो कि वास्तविक संख्या यानी real number का है। ठीक है, तो पिछली वीडियो में हमने क्या है कि इंट्रोडक्शन वीडियो दिया था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप ऊपर आई बटन पर क्लिक करके या फिर लास्ट जैसे ही वीडियो होगी तो वहाँ पर आपको वो वीडियो देखने को मिल जाएगी। तो चलिए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। तो आप जैसा कि साइड में देख रहे होंगे कि आपका जो पूरा क्वेश्चन है ये यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका पर ही आधारित है, यानी जहां पर आपको एचसीएफ द्वारा क्या है कि सभी क्वेश्चन को हल करना है। तो पहला क्वेश्चन जो हमारा है, देखिए यहाँ पर दिया है कि यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम का प्रयोग कर निम्नलिखित का एचसीएफ ज्ञात करना है। ठीक है, सिर्फ हमको एचसीएफ यानी मसा निकालना है, ना कि लसा भी निकालना है। तो चलिए इसमें से कुल देखेंगे तो नौ क्वेश्चन है, जिसमें से सारे क्वेश्चन का सोल्यूशन कर पाना संभव नहीं है। बाकी क्वेश्चन जो मेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उसका सोल्यूशन हम इस वीडियो में कर देंगे। बाकी जो क्वेश्चन अगर आपसे नहीं बनता है तो आपको एक व्हाट्सएप नंबर दिख रहा होगा, आप उस व्हाट्सएप नंबर पर आप हमें क्वेश्चन भेजकर उसका सोल्यूशन आप ले सकते हैं। तो चलिए पहला का वन देखते हैं, दिया है एक सौ छप्पन और पाँच सौ चार। तो यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका हम डायरेक्ट लिख सकते हैं कि यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से, ठीक है, आप चाहें तो यूक्लिड विभाजन बगल में आप भाग देकर भी बना सकते हैं। ठीक है, यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से तो सबसे पहले यूक्लिड विभाजन में जो बड़ी संख्या है उसको ए मान लेते हैं, ए बराबर पाँच सौ चार, बी बराबर हम मान लेते हैं एक सौ छप्पन। तो अगर हम देखें यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका कहती है ए बराबर बी क्यू प्लस आर, जहाँ पर जो आर का जो वैल्यू है वो जीरो से बड़ा या बराबर होना चाहिए, और जो ये आर का जो वैल्यू है उससे जो बड़ा या बराबर जो वैल्यू होनी चाहिए वो बी की होनी चाहिए। ठीक है, यही है। तो चलिए ए बराबर है यहाँ पाँच सौ चार बराबर देखें एक सौ छप्पन। अब अगर आपको नहीं निकालना आएगा तो ध्यान से देख लीजिए, एक सौ तीन प्लस छत्तीस। अब ये कैसे आया, तो आप साइड में एक सौ छप्पन से भाग अगर पाँच सौ चार में आप देते हैं तो तीन बार में चार सौ अड़सठ हो गया, बच गया छत्तीस। तो देखिए इन दोनों को हमने गुना किया, साथ में अब दिखा यहाँ पर जब तक क्या है बी आर की जो वैल्यू जीरो नहीं आ जाएगी तब तक लगाते रहना। यहाँ पर हम देखें क्या, तो ये जो आर की वैल्यू है वो जीरो के बराबर नहीं है बल्कि छत्तीस ही आया है। अब उसके बाद हम जानते थे कि जो बी होता है वो बन जाता है ए और जो आर होता है वो बी बन जाता है। तो छत्तीस गुने चार प्लस बारह हो जाएगा, छत्तीस चौके एक सौ चौवालीस बारह एक सौ छप्पन। तो यहाँ अभी भी आर जीरो के बराबर नहीं आया है। ठीक है, इसके बाद हम देखें तो छत्तीस बराबर हो जाएगा बारह गुने तीन प्लस जीरो। यहाँ पर देखें तो लास्ट जो आर था हमारा जीरो आ गया, अतः हम यहाँ पर लिख सकते हैं अतः एच सी एफ ऑफ पाँच सौ चार कॉमा एक सौ छप्पन बराबर कितना, ये जो बी होता है ना बारह, ये हमारा आंसर हो गया। चलिए अगर हम देखें क्वेश्चन नंबर चार यहाँ पर हमने लिया है, ठीक है, बाकी आप दो तीन आप खुद भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर भी वही नियम सेम लगाना है, ए बराबर हो गया हमारा तेईस एक सौ बीस और बी बराबर हमारा हो गया अट्ठासी सौ चालीस हो गया, ठीक है। यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से तो लिख लेंगे यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से, या आप लिख सकते हैं, हमारा लिखना भी कोई ज़रूरी नहीं था, यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से, ठीक है। प्रमेयिका क्या है, ए बराबर बी क्यू प्लस आर. अब इसके हिसाब से हो जाएगा तेईस एक सौ बीस बराबर अट्ठासी सौ चालीस को अगर लगाएं तो दो प्लस हो जाएगा हमारा, चलिए प्लस हमारा हो जाएगा यहाँ पर हमारा चौवन सौ चालीस, ठीक है। आप कर आप कर सकते हैं, यहाँ भी देखेंगे तो अभी चौवन सौ चालीस का मान जो है वो जीरो के बराबर नहीं आया है, तो अब यहाँ पर अट्ठासी सौ चालीस हो जाएगा जो हमारा यहाँ पर दिया हुआ था, तो चौवन सौ चालीस गुने एक प्लस यहाँ हमारा हो जाएगा अट्ठासी यानी चौंतीस डबल ज़ीरो, ठीक है। यहाँ भी अभी देखें तो आर का मान है वो जीरो के बराबर नहीं आया, तो चौवन सौ चालीस हो जाएगा चौंतीस सौ, सॉरी आप दोस्तों छूट गया, गुने एक प्लस बीस सौ चालीस। यहाँ भी अभी जो बी का आर का वैल्यू है वो जीरो नहीं आया है, तो अब यहाँ पर हो जाएगा हमारा चौंतीस सौ बराबर बीस सौ चालीस गुने एक प्लस तेरह सौ साठ, ठीक है। तेरह सौ साठ भी अभी जीरो के बराबर नहीं आया है। फिर देखिए बीस सौ चालीस बराबर हो जाएगा तेरह सौ साठ गुने एक प्लस छः सौ अस्सी। आप करेंगे तो आपको पता चल जाएगा, ठीक है। जोड़ घटाव वो तो आप कर सकते हैं। यहाँ भी अभी जो छः सौ अस्सी का मान है वो जीरो के बराबर नहीं, तो तेरह सौ साठ हो जाएगा हमारा छः सौ अस्सी गुने दो प्लस जीरो, आठ सौ दूनी एक सौ छत्तीस होता है। तो यहाँ पर हमने देखा का कि आर का मान जो है वो फाइनली जीरो आ गया है, तो एच सी एफ ऑफ तेईस एक सौ बीस कॉमा अट्ठासी सौ चालीस इसका मान कितना हो गया, जो हमारा बी बच गया यानी छः सौ अस्सी हो गया। यहाँ आप देखिए हमने लिखा हुआ है क्वेश्चन नंबर छः का, तो आप चाहें तो इसको बना सकते हैं या आप थोड़ा सा हेल्प देखिए हम कर सकते हैं। यहाँ पर ये हो जाएगा हमारा बी, ये हो जाएगा हमारा ए, तो यानी हो जाएगा छियालीस सौ इकसठ बराबर तैंतीस सौ अट्ठारह गुने एक प्लस हो जाएगा हमारा तेरह सौ तैंतालीस। ये भी देखिए अभी जीरो के मान के बराबर नहीं आ सकता, तो लिख सकते हैं तेरह सौ तैंतालीस does not equal to zero. फिर तैंतीस सौ अट्ठारह हो जाएगा हमारा तेरह सौ तैंतालीस गुने दो यानी हो गया छब्बीस छियासी प्लस हमारा जो बच गया कितना लगभग बच जाएगा छः सौ छियासी, घटा लेंगे तैंतीस सौ अट्ठारह छब्बीस छियासी, तो हमारा दो हो जाएगा, तीन हो जाएगा, फिर हमारे यहाँ बच गया लगभग छः यानी प्लस छः सौ बत्तीस हो गया, ठीक है। फिर आप चाहें तो इसके आगे बना सकते हैं या फिर थोड़ा सा और बना लेते हैं। छः सौ बत्तीस not equal to zero, तो तेरह सौ तैंतालीस बराबर छः सौ बत्तीस गुने दो यानी बारह सौ चौंसठ हो गया। अगर बारह सौ चौंसठ हम इसमें घटाते हैं तो लगभग आएगा सेवेंटी नाइन, ठीक है। अब seventy nine does not equal to zero तो बचेगा छः सौ बत्तीस बराबर सेवेंटी नाइन एट जा होता है सिक्स थर्टी टू। अब फाइनली आ गया तो लिख सकते हैं एच सी एफ ऑफ कितना लगभग तैंतीस सौ अठारह कॉमा छियालीस इकसठ का मान कितना आएगा सेवेंटी नाइन। फाइनली हमारा आ गया। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर एक, चार और छः का, ठीक है। ये है हमारा क्वेश्चन नंबर छः का सॉल्यूशन है, ऐसा नहीं कि आप किसी और का समझ लीजिएगा। चलिए अब हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर आगे, यानी क्वेश्चन नंबर आठ में जाएंगे। क्वेश्चन नंबर सात जो है क्वेश्चन नंबर आठ दोनों सेम कैटेगरी से बनेगा, लेकिन क्वेश्चन नंबर सेवन जो है वो काफ़ी ज़्यादा ईजी है, वो आप बना लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर एट में थोड़ा सा दिक्कत होगा तो वो हम बता देते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर हम आठ देखते हैं। तो दिया है चौवालीस जीरो सात, उनतीस अड़तीस और चौदह सौ उनहत्तर। तो यहाँ पर अगर आप देखें तो आपको हो सकता है कि लगे कि एक बार में तो तीन तीन दे दिया, अब किससे क्या करेंगे। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, किसी दो को एक बार सबसे पहले निकाल लेते हैं, उसके बाद तीसरे से हम निकालेंगे, ठीक है। जैसा कि आप एच सी एफ मौसम में कैसे देखते हैं, अगर तीन प्रश्न दिया तो पहले दो का निकालेंगे, फिर उन दोनों से जो आंसर बच के आएगा उससे हम तीसरा निकालेंगे। तो सबसे पहले हम ये ज़्यादा बड़ा है, ये दोनों छोटे हैं, तो पहले इन दोनों का ले लेते हैं। तो सबसे पहले हम एच सी एफ निकालेंगे, किसका किसका, उनतीस अड़तीस कॉमा चौदह सौ उनहत्तर, ठीक है। तो इसको मान लेंगे हम ए, इसको मान लेंगे हम बी। तो लिख लेंगे यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से, ठीक है, यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से, यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से हम निकालेंगे तो हो जाएगा। ये प्रमेयिका क्या कहता है, ए बराबर बी क्यू प्लस आर, ये लिख लीजिए, कोई जरूरी नहीं है लेकिन। तो उनतीस सौ अड़तीस हो गया हमारा ए, चौदह सौ उनहत्तर हमारा हो जाता है बी। अगर आप चौदह सौ उनहत्तर में दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो उनतीस सौ अड़तीस आता है और शेष में हमारा जीरो बच जाता है। तो यहाँ पर तो आर हमारा जीरो हो गया, यानी लिख सकते हैं कि एच सी एफ ऑफ उनतीस अड़तीस कॉमा चौदह सौ उनहत्तर का मान कितना, जो हमारा बी होता है तो चौदह सौ उनहत्तर। अब चलिए शेष हमारा बच जाता है कितना, तो पुनः हो गया, बच गया हमारा चौवालीस जीरो सात और चौदह सौ उनहत्तर। अब इसका हमको निकालना है एच सी एफ, तो ए बराबर बी क्यू प्लस are पुनः लिखने से अच्छा है कि हमको तो पता ही है, तो लिखने की कोई जरूरत है नहीं। तो चौवालीस जीरो सात बराबर चौदह सौ उनहत्तर, ये देखिए तीन के पहाड़े वाला है, ठीक है। तो यहाँ पर भी आर बराबर जीरो आ गया, तो लिख सकते हैं एच सी एफ ऑफ चौवालीस जीरो सात कॉमा उनतीस अड़तीस कॉमा चौदह सौ उनहत्तर का मान कितना, चौदह सौ उनहत्तर, ये सभी हो गया, ठीक है। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर आठ। अब क्वेश्चन नंबर अगर नौ का देखें तो इसके देखिए बगल में बी एम लिखा होगा आपकी बुक में, तो जिसमें भी बी एम लिखा है यानी ये आपका जो सरकारी किताब है उसमें भी दिया गया है क्वेश्चन है, ठीक है।
तो ये काफ़ी सिंपल, ये कई बार एग्जाम में पूछा गया, इसलिए वी वी आई क्वेश्चन है। तो देखिए यहाँ पर ये हो जाएगा हमारा बी हो जाएगा ए। यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका आप लिख लीजिएगा, ए बराबर बी क्यू प्लस आर से हम डायरेक्ट बना सकते हैं। तो अड़तीस दो सौ बीस बराबर होता है एक सौ छियानवे गुने अगर एक सौ पंचानवे से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा डायरेक्ट आ जाता है अड़तीस दो सौ बीस। इसीलिए एच सी एफ ऑफ अड़तीस दो सौ बीस कॉमा एक सौ छियानवे का अगर मान देखें तो कितना हो जाएगा एक सौ छियानवे, क्योंकि यहाँ पर बी का मान तो ये है। तो इसी कारण आपका जो हो गया क्वेश्चन नंबर एक के सभी क्वेश्चन का सॉल्यूशन हो गया। तो बाकी जो क्वेश्चन है आप खुद बना सकते हैं, अगर नहीं बनता है तो एक व्हाट्सएप नंबर आपको दिया जा रहा है, आप वहां पर देख के हमें क्या कर सकते हैं, वो प्रश्न हमें सेंड कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर दो। चलिए क्वेश्चन नंबर दो कहता है कि दर्शाइए कि प्रत्येक धनात्मक समपूर्णांक जो है टू क्यू के रूप का है एवं प्रत्येक धनात्मक विषम पूर्णांक, ये धनात्मक समपूर्णांक है जबकि ये यहाँ दिया है धनात्मक विषम पूर्णांक जो है टू क्यू प्लस वन के रूप का है, जहाँ क्यू क्या है एक पूर्णांक है। तो सबसे पहले हम लिख लेंगे यहाँ पर कि माना कोई धनात्मक पूर्णांक क्या है, माना कोई धनात्मक पूर्णांक जो है वो धनात्मक पूर्णांक ए तथा बी है, ठीक है, मान लेते हैं ए तथा बी है, जहां पर तथा अगर यहाँ पूछे तो ए का मान तो कहीं पे दिया नहीं क्योंकि हमको वो तो दर्शाना ही है। अब बी का जो मान है वो टू है, देखिए सभी में दिया है, बी क्यू प्लस आर के फॉर्म में ये है, ये बी क्यू प्लस आर अगर देख लें यहाँ पर कुछ नहीं तो जीरो है, तो यहाँ पर बी का मान कितना है दो है, ठीक है। चलिए अब देख लेते हैं, क्योंकि हमको यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से ही बनाना है तो हम लिख लेंगे यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से, ठीक है, यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से, यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से अगर हम इसको बनाएं तो यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका हम सबसे पहले कहता है ए बराबर बी क्यू प्लस आर, जहां पर हम जानते हैं कि आर का जो मान होता है वो जीरो से बड़ा हो या बराबर होता है और जो बी का जो मान होता है वो भी आर से बड़ा या बराबर होता है। और यहाँ पर b के मान के जगह हम यहाँ दो लिख सकते हैं क्योंकि हाईएस्ट वैल्यू दो ही ले सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर ये पहले ही प्रश्न में क्या है हमें दिया गया, तो हम इससे फालतू हम ले नहीं सकते, ठीक है। इसीलिए अगर हम देखें तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं, अगर बाई चांस मान लें, क्योंकि पहले प्रश्न में यहाँ पर क्या है कि आर का मान नहीं दिया है, तो a बराबर कितना हो जाएगा हमारा, अगर a बराबर हम मान रख के देखें, क्योंकि अगर दो दिया है तो ज़्यादा से ज़्यादा हम ले सकते हैं कितना, यानी ज़ीरो एक दो, हाईएस्ट से हाईएस्ट दो, इससे हम क्या है ज़्यादा नहीं ले सकते, कम ले सकते हैं लेकिन इससे ज़्यादा हम नहीं ले सकते हैं। तो सबसे पहले यदि हम जीरो रखें तो हो जाएगा टू, टू तो है ही, यानी हो जाएगा टू क्यू, और अगर हम एक रखें तो हो जाएगा टू क्यू प्लस वन, और अगर हम इसके आगे रखें तो टू क्यू प्लस टू हो जाएगा। तो इससे ज़्यादा तो हमको रखने की, क्योंकि यहाँ पर टू क्यू प्लस वन ही दिया है तो ज़्यादा रखने की कोई ज़रूरत तो हमें है नहीं। तो चलिए अगर इसके बाद हम देखें, अब हम ध्यान से देखें तो यहाँ प्रश्न में हमारा टू क्यू का रूप दिया गया था। यहाँ भी हमने क्या है कि अगर ज़ीरो रखा तो इसका रूप क्या है टू क्यू आया, वन रखा तो टू क्यू प्लस वन की। यहाँ हम देखें तो टू क्यू जो है दो से विभाजित है, क्योंकि यहाँ पर दो है तो दो से विभाजित है, अर्थात हम कह सकते हैं अर्थात ये सम धनात्मक के रूप में है, या कह सकते हैं यह सम धनात्मक या धनात्मक समपूर्णांक के रूप में, या लिख सकते हैं धनात्मक समपूर्णांक के रूप में है, धनात्मक समपूर्णांक के रूप में है। लेकिन जबकि हम यहाँ पर देखें तथा या अगर यहाँ पर देखें तो टू क्यू प्लस वन जो है दो से विभाजित नहीं है। अब हम जानते हैं कि जो संख्या दो से विभाजित नहीं होती है वह हो जाती है विषम संख्या। तो इसीलिए हम कह सकते हैं कि अतः टू क्यू प्लस वन धनात्मक विषम पूर्णांक के रूप का है, धनात्मक विषम पूर्णांक के रूप का है, धनात्मक विषम पूर्णांक के रूप का है। यही तो हमको क्या है, हमको प्रूफ करना था। देखिए प्रश्न कहता था दर्शाइए कि प्रत्येक धनात्मक समपूर्णांक टू क्यू लेकिन रूप का है एवं प्रत्येक धनात्मक विषम पूर्णांक जो है टू क्यू प्लस वन के रूप का है। तो जहाँ क्यू क्या है एक पूर्णांक है, तो यहाँ पर क्या हमने दिया जाना था ना कि यहाँ पर क्या है जो क्यू होता है यानी सारे सारे जो संख्या वो क्या है पूर्णांक ही है ना। तो टू क्यू अगर पूर्ण अगर क्यू पूर्णांक हो जाता है तो हम देख सकते हैं, तो यहाँ तो अगर ये पूर्णांक हो गया तो टू से तो ये विभाजित है, लेकिन ये वन आ जाने के कारण क्या है विषम संख्या आ गया, तो विषम संख्या तो दो से विभाजित होती नहीं है। तो इसी कारण क्या है कि हमारा जो प्रश्न है वो तो हमें सॉल्व हो गया, तो हम लिख सकते हैं प्रूव्ड, क्योंकि हमको क्या करना था प्रूव्ड। तो प्रूव्ड वाले प्रश्न में आपको क्या है प्रूव्ड लिखना क्या है जरूरी है। तो चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर तीन में। चलिए क्वेश्चन नंबर तीन भी जो है वो क्वेश्चन नंबर चार के जैसा ही है, तो आप चाहें तो इसको क्या है एक मतलब छोड़ भी सकते हैं, लेकिन हमको बनाना है तो हम क्या करेंगे हम इसको बना लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर भी बस सेम जैसे हमने उसमें लिखा था सेम चीज़ हमको यहाँ पे भी लिखना पड़ेगा कि माना कोई धनात या माना कोई धनात्मक पूर्णांक, क्या लिखेंगे कि माना कोई धनात्मक पूर्णांक ए तथा बी है, क्या है ए तथा बी है, जहाँ पर कि बी का मान कितना है बउआ, तो यहाँ देखिए चार, यहाँ भी यहाँ भी चार का दिया गया, तो हम बी बराबर क्या लिखेंगे, चार लिखेंगे। अपने मन से हमको कोई भी संख्या लिखने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। बी बराबर चार है, तो हमको क्योंकि इसको यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से सॉल्व करना है, तो हम यहाँ पर लिखेंगे यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से, ठीक है। क्या लिखेंगे, यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से। यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका हम जानते हैं होता है a बराबर बी क्यू प्लस आर होता है, जहाँ पर कि आर का जो मान होता है वो जीरो से बड़ा या बराबर, जो आर का मान होता है वो बी से क्या होता है, बड़ा या बराबर। तो बी का मान यहाँ पर कितना है बउआ, चार है। तो यानी कह सकते हैं हम यहाँ पर सोचिए कि जो बी का मान है वो हो सकता है जीरो, एक, दो, तीन, हाईएस्ट से हाईएस्ट चार, क्योंकि चार के बाद हमारे प्रश्न में कोई भी संख्या दिया हुआ नहीं है, तो हम चार से ज़्यादा हम क्या कर सकते हैं, हम ले ही नहीं सकते हैं, ठीक है। चलिए, तो अब हम क्या है देखते हैं कि ए बराबर अब क्या वैल्यू हो जाएगा। तो अगर देखिए बी का मान तो चार है, क्यू तो पूर्णांक ही है, तो हो जाएगा चार क्यू। अब देखिए अगर जीरो पहले रखें तो आर बराबर जीरो, जीरो लिखने की जरूरत नहीं, फिर हो जाएगा चार क्यू प्लस एक, इसी प्रकार हो जाएगा चार क्यू प्लस दो, चार क्यू प्लस तीन, क्योंकि चार तो हमको लेना ही नहीं, क्योंकि चार तो क्या है यहाँ पर दिया ही है, क्योंकि चार तो हाईएस्ट है, चार से कम ही लेना है, चार से ज़्यादा तो हम मतलब चार हमको लेना ही नहीं है। तो चलिए अब यहाँ पर हम देखें क्या कि यहाँ चार क्यू कॉमा चार क्यू प्लस टू जो है दो से विभाज्य है। क्या है, दो से विभाज्य, क्योंकि इसमें हम जानते हैं चार जो है दो के पहाड़े में आता है और ये सम संख्या में, तो लिख सकते हैं अतः यह जो है, अतः ये धनात्मक समपूर्णांक के रूप में है। क्या है, धनात्मक समपूर्णांक के रूप का है, धनात्मक समपूर्णांक के रूप का है। लेकिन हमको प्रश्न में ये नहीं बताना है, हमको प्रश्न में विषम वाला बनाना है। तथा अगर हम बात करें, देखें कि चार क्यू प्लस एक कॉमा चार क्यू प्लस तीन जो है दो से विभाज्य नहीं है। अब दो से विभाज्य नहीं है, इसका कारण है क्योंकि इसमें जो संख्याएं आई है साथ में एक देख लें, क्योंकि देखिए अगर हम रखें चार इकाई चार, एक भी हम दो रखें तो चार दूनी आठ, आठ तो भी है, लेकिन एक लग जाने पर नौ हो जाता है। तो याद रखें किसी भी अगर सम संख्या में यदि विषम संख्या जोड़ी गई हो या घटाई गई हो तो वो जो संख्या हो जाती है वो विषम संख्या हो जाती है। तो यहाँ पर वो संख्याएं विषम हो जाती है। तो अतः कह सकते हैं कि ये जो है धनात्मक विषम पूर्णांक के रूप का है। किस रूप का, धनात्मक विषम पूर्णांक के रूप का है, धनात्मक विषम पूर्णांक के रूप का है। हमको यही चीज़ क्या करना था, प्रूव्ड करना था, तो हम यहाँ पर प्रूव्ड लिख देंगे, ठीक है। तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था और आप चाहें तो इसको क्या है आराम से बना सकते हैं। आपको जो भी हम यहाँ पढ़ा रहे हैं उसकी सारी पीडीएफ आपको हमारे जो टेलीग्राम चैनल है Shashank study circle वहाँ पर मिल जाएगी। सो जाइए हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिए और जितनी सारी चीज़ें हम पढ़ाते हैं आप उसकी पीडीएफ क्या लगातार मिलती रहती है। तो चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर चार में। क्वेश्चन नंबर चार हमारा कहता है कि दो पात्रों में 250 और एक में 425 लीटर दूध है। पात्र की महत्तम धारिता, जहां महत्तम लिखा गया मतलब समझिए एचसीएफ, ठीक है। महत्तम धारिता क्या है जिसमें दोनों पात्रों के दूध को पूर्ण रूप से माप सके। यानी सबसे पहले समझिए दो बर्तन है, ठीक है, दो बर्तन है, मान लीजिए एक बर्तन छोटा है और एक बर्तन क्या है बड़ा है, ठीक है, क्योंकि एक में दिया है 425 लीटर है, एक में क्या है 250 लीटर है, ठीक है। अब क्या है कि दोनों को बराबर बराबर मापने के लिए हमको मतलब किस कैटेगरी का है, यानी कौन सा बर्तन चाहिए जो कि इन दोनों को माप सके, तो हमको एचसीएफ निकालना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर लिखेंगे कि अगर आप बनाना चाहें तो डायरेक्ट, आप चाहें तो यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से ही आपको बनाना ही है, तो आप डायरेक्ट बना सकते हैं कि दोनों पात्रों में दूधों, दोनों पात्रों में दूध की धारिता क्या है, दूध की धारिता, दोनों पात्रों में दूध की धारिता बराबर हो गया ढाई सौ कौमा चार सौ पच्चीस लीटर, यानी ढाई सौ लीटर और 425 लीटर। अगर आप इसको चाहें तो मान सकते हैं ए और बी, ठीक है, ए हो जाएगा ये और ये हो जाएगा बी, ठीक है। तो हमको यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से निकालना है, तो यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से, यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से, यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से हम जानते हैं ए बराबर बी क्यू प्लस आर हो जाएगा। तो हम तो ए मान चुके हैं, इसको हमने ए माना था, इसको माना बी, तो ए बराबर हो जाएगा 425 बराबर ढाई सौ इंटू वन प्लस एक सौ पचहत्तर। अब कहेंगे कैसे लाए सर, तो ढाई सौ को अगर भाग देंगे 425 से तो एक बार में लगेगा, तो आ जाएगा एक सौ पचहत्तर। तो एक सौ पचहत्तर हमने यहाँ लिखा, हमने अभी तक हमारा आर जो है वो जीरो के बराबर नहीं आया है, तो फिर हमारा जो बी होता है वो आर बन जाता है, तो एक सौ पचहत्तर गुने एक प्लस पचहत्तर। तो यहाँ अभी भी देखें, अब ये कैसे किया, तो एक सौ पचहत्तर से अगर आप ढाई सौ में भाग देंगे तो एक बार में ही लगाएंगे तो जो शेष बचेगा वो हमारा पचहत्तर हो जाएगा। तो अभी भी पचहत्तर जो है वो जीरो के बराबर नहीं है, तो एक सौ पचहत्तर हमारा बन जाएगा ए। तो पचहत्तर गुने दो प्लस पच्चीस, ठीक है, पचहत्तर दूनी डेढ़ सौ प्लस एक सौ पचहत्तर। अभी भी जो हमारा जो आर है वो जीरो के बराबर नहीं आया है। तो अब जो है हमारा पचहत्तर हो जाएगा, तो पच्चीस तिया होता है वो अब पचहत्तर।
तो अब हमारा जो आर है वो जीरो के बराबर आ गया, यानी एच सी एफ हमको निकालना था किसका किसका, ढाई सौ कॉमा चार सौ पच्चीस का, तो उसका मान आया हमारा पच्चीस। तो अतः लिख सकते हैं, अतः दोनों पात्रों, क्या लिखेंगे, अतः दोनों पात्रों के दूध को, दोनों पात्रों के दूध को पूर्ण रूप से, पूर्ण रूप से मापने वाले, मापने वाले बर्तन की धारिता, मापने वाले बर्तन की धारिता बराबर कितना हो जाएगा बउआ, तो यहाँ पर हमने 25 लाया तो 25 लीटर, यही हमारा आंसर हो गया। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर चार। I hope video पसंद आया, वीडियो पसंद आया प्लीज लाइक करें, शेयर करें, नया तो प्लीज इसको सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन बजाना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच में। चलिए क्वेश्चन नंबर पाँच कहता है हमारा कि एक आयताकार सतह जिसकी जो लंबाई है वो छियालीस सौ इकसठ मीटर और चौड़ाई जो है वो तैंतीस सौ अठारह मीटर दी गई है। अब क्या है कि हमको इसमें बिछाना है भाई वर्गाकार टाइल्स। अब वर्गाकार टाइल्स बिछाना है तो अब इसकी क्या है कि कहता है कि टाइल्स की लंबाइया क्या होगी जो इसमें बिछ जाएगा, ठीक है। हमको क्या है वर्गाकार भाई कमरा है, अब इसमें टाइल्स बिछाना है तो टाइल्स तो बहुत सारा लगेगा, तो ये मतलब जो क्या है तो कह सकते हैं कि अगर रूम है तो बउआ टाइल्स की संख्या तो बहुत होगी, तो टाइल्स की संख्या कम से कम कितना होगा कि इस रूम में बढ़िया से क्या है टाइल्स ही बजिए, टाइल्स हमने बनाए, बनाना कोई ज़रूरी नहीं है फिगर। तो हम क्या है चलिए डायरेक्ट हम चाहे तो इसको बना सकते हैं कि आ, क्या है, हम यहाँ पर चलिए बनाते हैं आयताकार सतह, आयताकार सतह की लंबाई, आयताकार सतह की लंबाई बराबर छियालीस सौ इकसठ मीटर और चौड़ाई हमारा दिया है तैतीस सौ अठारह मीटर। अब हमको टाइल्स की संख्या तो नहीं पता, तो हमको तो यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से ही निकालना है। तो अतः हम कह सकते हैं कि इन दोनों का हमको निकालना पड़ेगा एच सी एफ, क्योंकि डायरेक्ट ही आपको पहले ही प्रश्न में कह दिया किसको निकालना है एच सी एफ की मदद से, तो हमको ये निकालना पड़ेगा वाट, तो हमको नहीं पता, हमको तो ये निकालने के लिए हमको क्या यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से चलना पड़ेगा, यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से। अगर आपको नहीं मन किससे बनाना है तो डायरेक्ट मसर की जो प्रक्रिया होती है भाग वाली, आप उससे भी क्या कर सकते हैं निकाल सकते हैं। लेकिन प्रश्न को पहले देख लें, क्योंकि प्रश्न में क्या है पहले ही हिदायत दिया है कि आपको जो निकालना है वो क्या है, यूक्लिड विभाजन प्रमेय से निकालना। अब इसको हम मान लेते हैं बी क्योंकि छोटा है, ये हो जाएगा ए हो जाएगा हमारा। तो यूक्लिड हमारा विभाजन जो प्रमेय का होता है वो होता है ए बराबर बी क्यू प्लस आर, ठीक है। और आर को तब तक लगा, इसको तब तक हम बनाते हैं जब तक कि हमारा जो आर है वो कंप्लीटली जीरो नहीं हो जाए। तो छियालीस सौ इकसठ बराबर हो जाएगा तैतीस सौ अट्ठारह, एक बार में लगेगा, फिर बचेगा तेरह सौ तैतालीस, ठीक है। आप साइड में चाहे तो इसको बना सकते हैं, तेरह सौ तैतालीस अभी तक जीरो नहीं आया है। फिर हो जाएगा तैतीस सौ अट्ठारह बराबर तेरह सौ तैतालीस गुने दो। अब प्लस अगर हम इसको करें तो हमारा लगभग आ जाता है, इसको अगर छब्बीस छियासी से अगर भागा घटा दें, तैतीस अठारह छब्बीस छियासी से अगर हम इसको घटाएं तो लगभग आ जाता है हमारा छः सौ बत्तीस, छः सौ बत्तीस। ऐसा ही प्रश्न हमने क्या है अभी हमने बनाया था क्वेश्चन नंबर एक वाले में, बिल्कुल वही लगभग सेम चीज़ है। तो अभी भी जो 632 है वो जीरो के बराबर नहीं है, तो 1343 बराबर हो जाएगा 632 गुने दो यानी बारह सौ चौंसठ प्लस हो जाएगा 79 है, वो 79 भी अभी जीरो के बराबर नहीं है। तो अब यहाँ पर हम लिख सकते हैं 632 बराबर 79 गुने एट से गुना करेंगे तो 632 आएगा, ठीक है। अब जो है हमारा वो लास्ट है, हमारा जीरो आ गया कंप्लीटली, तो लिख सकते हैं अतः एच सी एफ ऑफ कितना तैतीस अठारह कॉमा छियालीस इकसठ बराबर हो जाएगा 79। अब मीटर में दिया है तो 79 मीटर लिख सकते हैं, या प्रश्न में थोड़ा सा अगर आप अच्छे कैटेगरी में लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं कि अतः टाइल्स की लंबाई, अतः टाइल्स की लंबाई, क्योंकि हमको क्या प्रश्न में यही पूछा था, तो टाइल्स की लंबाई बराबर हो जाएगा हमारा कितना 79 मीटर। यही आपका आंसर हो गया। तो I hope प्रश्न समझ में आएगा। तो चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर छः में। चलिए क्वेश्चन नंबर छह कहता है कि वर्गाकार टाइल्स की न्यूनतम संख्या निकालनी। यहाँ भी टाइल्स की न्यूनतम संख्या निकालनी है जो एक आयताकार फर्श को ढक सके। आयताकार फर्श है, इसमें क्या हमको टाइल्स बिछाना है बउआ, तो जिसकी लंबाई क्या है कि रूम की जो लंबाई है वो दी गई है 16 मीटर 18 सेंटीमीटर, जबकि चौड़ाई दी गई है 8 मीटर 32 सेंटीमीटर। तो हमको टाइल्स की न्यूनतम संख्या निकालनी, तो हम डायरेक्ट हम चाहें तो ले सकते हैं ए बराबर 16 मीटर अठारह अंठावन सेंटीमीटर। अब इसको हम सभी को सेंटीमीटर में बदल देंगे तो 16 गुने सौ प्लस अंठावन तो कितना हो जाएगा बउआ सोलह सौ अंठावन सेंटीमीटर। और यदि हम बी यानी इसको, ये है चौड़ाई हमारी और ये हमारी है लंबाई, तो ठीक है, इसको हम देखें तो हो जाता है आठ मीटर बत्तीस सेंटीमीटर बराबर कितना आठ सौ बत्तीस सेंटीमीटर हो जाएगा। ठीक है, हमको टाइल्स की न्यूनतम संख्या निकालनी तो हमको तो निकालना पड़ेगा H C F. H C F of सोलह सौ अंठावन कॉमा आठ सौ बत्तीस हमको ज्ञात करना है। वो भी किसकी मदद से, वो भी हमको जो है वो निकालनी है यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका की मदद से। ठीक है, तो सबसे पहले क्या है, अगर अगर आप किसी रूम में क्या है कि अगर आप टाइल्स बिछाते हैं तो सबसे पहले संख्या निकालने से ज़्यादा काम आता है टाइल्स की लंबाई, क्योंकि अभी जो हमने पिछला प्रश्न देखा उसमें क्या है, टाइल्स की पहले क्या है हमने लंबाई निकाली। तो टाइल्स की सबसे पहले लंबाई जब तक निकलेगी नहीं कि तो, तो टाइल्स की संख्या कैसे होगी। ठीक है, चलिए तो यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से सबसे पहले क्या है, हम टाइल्स की लंबाई निकालते हैं। तो यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से, यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से अगर हम देखें तो हो जाएगा a बराबर बी क्यू प्लस are, यही तो रूप चलता है। तो a बराबर कितना है आपका दिया गया सोलह सौ अंठावन बराबर आठ सौ बत्तीस गुने अगर दो करेंगे तो सोलह सौ चौसठ ज़्यादा हो जाएगा, तो एक बार में तो आठ सौ छब्बीस, तो आठ सौ छब्बीस अभी भी जीरो के बराबर नहीं है। तो अब देखेंगे कि 832 बराबर हो जाएगा 826 गुने एक प्लस छः, तो छः भी अभी जीरो के बराबर नहीं आया है। तो अब देखें तो हो जाएगा 826 बराबर छः गुने एक सौ सैंतीस से गुना करें तो 822 प्लस चार, चार भी अभी जीरो के बराबर नहीं आया है। तो अब अगर देखें तो हो जाएगा छः बराबर चार गुने एक यानी चार इकाई चार प्लस दो, या तो दो भी अभी जीरो के बराबर नहीं आया है। ठीक है, यहाँ पर दो थोड़ा ठीक से लिख लेते हैं। अब क्या है, अब बच गया हमारा चार, तो चार बराबर अगर दो के पहाड़ा में अगर दो बार पढ़ते हैं तो आता है चार। अब यहाँ देखें तो फाइनली जो हमारा आर है वो जीरो के बराबर आ गया है। तो चलिए हम लिख सकते हैं यानी एच सी एफ ऑफ कितना सोलह सौ अंठावन कॉमा आठ सौ बत्तीस बराबर हमारा कितना है यहाँ पर दो आया है। अब ये तो हो गया हमारा जो लगभग क्या है टाइल्स की जो लंबाई हो जाएगी वो लगभग कितना दो सेंटीमीटर हो जाएगा। यानी लिख सकते हैं टाइल्स की लंबाई यानी क्या है टाइल्स की लंबाई बराबर कितना यानी लगभग दो सेंटीमीटर की लगभग हो जाएगी। अब हमको पूछता है कि टाइल्स की न्यूनतम संख्या क्या होगा, यानी जहां पर बात न्यूनतम की आती है तो वहां पर हमको एलसीएम निकालना होता है। एचसीएफ तो आपका आ गया, एचसीएफ तो हमारा आ चुका है कितना दो, तो हमको निकालना है हमको एलसीएम। तो एक फॉर्मूला हमको हमने आपको पढ़ाया था कि यदि बाय चांस कभी ऐसा दे दे कि प्रश्न में ए तथा बी भी दिया हो और साथ में एचसीएफ भी दिया हो, एलसीएम निकालना हो तो ए गुने बी बटा एचसीएफ होता है। तो लिख लेंगे यहाँ पर, इसीलिए टाइल्स की संख्या, टाइल्स की संख्या बराबर यहाँ पर लिख सकते हैं फर्श की, फर्श का क्षेत्रफल। तो यहाँ पर हो जाएगा टाइल्स की संख्या बराबर सबसे पहले तो फर्श का क्षेत्रफल, अब बटा जो है एक टाइल्स की, यानी टाइल्स की जो है यानी टाइल्स की लंबाई, हमको क्या करना पड़ेगा, इससे भाग देना पड़ेगा। तो टाइल्स की जो लंबाई हो गई वो हो गया हमारा एच सी एफ, जबकि जो फर्श का क्षेत्रफल तो आयताकार है, तो आयताकार फर्श का क्षेत्रफल क्या होता है, लंबाई गुना चौड़ाई यानी ए गुना बी। तो सोलह सौ अंठावन गुना आठ सौ बत्तीस बटा यहाँ पर देखें तो फर्श जो है ये है हमारा टाइल्स की जो संख्या है वो हमारा दो है। अब इसको भाग देंगे तो आएगा चार सौ सोलह, तो सोलह सौ अंठावन गुने चार सौ सोलह। अब इसको क्या करना पड़ेगा हमको गुना, यहाँ आप देखिए एक चीज छूट गया, यहाँ पर टाइल्स की लंबाई नहीं बल्कि टाइल्स की जो है टाइल्स का भी क्षेत्रफल हमको निकालना पड़ेगा। तो टाइल्स का क्षेत्रफल निकालना मतलब वर्ग का क्षेत्रफल, तो वर्ग का क्षेत्रफल यानी भुजा गुने भुजा, तो भुजा तो हमारा दो आया है, तो आप चाहते हैं आप देख सकते हैं कि वर्ग की भुजा हमारा आया कितना, जो मसा है वो हमारी वर्ग की भुजा है तो दो। अब दो से इसको भी अगर हम करें तो आता है हमारा आठ सौ उनतीस, तो अब हम गुना करेंगे कितना, आठ सौ उनतीस गुने चार सौ सोलह, अगर हमारा आता है तीन सौ चौवालीस आठ सौ चौसठ, ठीक है। ये संख्या आ गई हमारी टाइल्स की, यानी जितने रूम में, यानी जो हमारा आयताकार रूम इसमें जितने टाइल्स लगेंगे उसकी संख्या हो जाएगी कितनी, तीन लाख चौवालीस हजार आठ सौ चौसठ, क्योंकि जो वर्ग की भुजा है वो है दो। तो देखिए हमने इसमें सबसे पहले क्या किया कि इस प्रश्न में हमको जो है, क्योंकि प्रश्न दिया था कि एक जो है एक वर्गाकार टाइल्स की न्यूनतम संख्या निकालनी है, जो कि एक आयताकार जो हमारा यानी जो नीचे बना हुआ है रूम उसमें क्या है पूर्णतः लग जाए, जिसकी लंबाई क्या है सोलह मीटर अंठावन सेंटीमीटर और चौड़ाई दी गई। तो हमने क्या सबसे पहले इसको पूरा सेंटीमीटर में बदला, यूक्लिड व्यवधान प्रमेयिका में हमने क्या है इसका हल किया, मसा निकाला, तो वो जो निकल के आया वहां पर क्या है वो वर्ग की भुजा, क्योंकि क्या है जो टाइल्स है वो वर्गाकार है, ठीक है, टाइल्स अब वर्गाकार है, तो क्या है उसको हमने निकाला, तो हमने क्या एच सी एफ उसका दो आया, तो टाइल्स की जो लंबाई हो गई वो दो हो गई, क्योंकि लंबाई चौड़ाई तो क्या है वर्ग है, तो वर्ग की लंबाई तथा चौड़ाई भी क्या है सेम हो जाएगी। तो टाइल्स की हमको न्यूनतम संख्या निकालनी थी, तो उसके लिए हमने क्या किया, फर्श की का जो क्षेत्रफल होगा बटा टाइल्स का जो क्षेत्रफल उससे हमने क्या किया भाग किया। तो टाइल्स की जो यहाँ पर क्या है फर्श की जो क्षेत्रफल है वो आयताकार है, तो आयत का क्षेत्रफल होता है लंबाई गुना चौड़ाई, तो सोलह सौ अंठावन गुने आठ सौ बत्तीस, और टाइल जो है वो वर्गाकार है, तो वर्गाकार की भुजा क्या होता है भुजा गुने भुजा, तो इस प्रकार हमने जब क्या इसको गुना किया तो हमारा आंसर आया तीन लाख चौवालीस हजार आठ सौ चौंसठ। तो ये आपका आंसर है। तो वीडियो पसंद आया प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, नए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और इसकी पीडीएफ लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में दी गई है, आप जाके वहाँ पर क्या है टेलीग्राम में सर्च कर सकते हैं जाके Shashank study circle class 10, वहाँ पर आपको क्या सारी पीडीएफ की लिंक मिल जाएगी। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।